हाय फ्रेंड्स, मैं reiki grand master angel healer आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम जानेंगे कि एनर्जी सर्कल यानी ऊर्जा का एक सर्कल अपने आसपास कैसे बनाएं। ऊर्जा आप रेकी के थ्रू भी आप सर्कल बना सकते हैं उसे भी, या जो लोग रेकी से नहीं जुड़े हैं उन्हें भी अपनी ऊर्जा, अपनी शक्ति, अपनी आभा मंडल को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए। क्योंकि आभा मंडल ऊर्जा हमेशा आपके अंदर है, लेकिन आपको एक कई बार ऐसे प्रोसीजर नहीं पता होते कि आप कई बार जानने की कोशिश करते हैं कि हम अपनी शक्तियों को कैसे बढ़ाएं। इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका, यदि आप रेकी से जुड़े हुए हैं तो उसके माध्यम से आप उन सिंबल्स का यूज़ करके बढ़ा सकते हैं। दूसरा तरीका, आप अपनी स्वयं की जो भी आप धर्म को फॉलो करते हैं, जो भी आपके गुरु हैं, जिस भी, भी आप इष्ट को मानते हैं, उससे एनर्जी का संचार करते हुए, उनसे अपना कनेक्शन बनाते हुए अपनी ऊर्जा को बढ़ाना। ऊर्जा बढ़ाने के लिए कुछ तरीके हैं, मैं आपको बहुत सिंपल तरीके बताऊंगी, जिसे आप देखेंगे अगर आप अभ्यास थोड़े दिन करेंगे तो आपको बहुत शांति, एक मनन शांति, एक आपकी शक्ति का संचार आपके शरीर में, और आपको एक स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में आएगी। आपकी इच्छा पूर्ति के लिए भी आप उस ऊर्जा का उपयोग कर सकते हैं। आपके बच्चे यदि ढंग से नहीं पढ़ाई कर रहे तब भी आप उस ऊर्जा का उपयोग वहाँ पर सही माध्यम से कर सकते हैं। पहले मैं बता देती हूँ जो रेकी से जुड़े हुए हैं उनके लिए। अगर आप रेकी से जुड़े हुए हैं तो आपको अपने दोनों हाथों को ऊपर ले जाना है। आपको आंख बंद करके रेकी के बारे में सोचना है। जो भी रेकी के आप सिंबल जानते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी जानते हैं, आपको ध्यान करना है और एक गोल सा सर्कल अपने चारों तरफ आपको बना लेना है और यहाँ पे एक चौकुरे बना के उसे सील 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 कर देना है। इससे आपकी जो ऊर्जा आपके चारों तरफ होगी, यदि वो नेगेटिव ऊर्जा आपके पास आ रही होगी तो उस समय के लिए सील हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपने गुरु का ध्यान करते हुए, जिनसे भी आपने रेकी सीखी है या जो माध्यम है या जो सिंबल्स, आप उनसे कनेक्शन बनाते हुए उनके माध्यम से आप आवाहन करेंगे और उन सिंबल्स की ऊर्जाओं को आप महसूस करेंगे कि आपके ऊपर ऐसे गिर रहा है। आप पूरी तरह एक ऊर्जा, आप यदि अपने हाथों को भी छुएंगे तो यहाँ पर भी आप देखेंगे एक आपको आभा मंडल अपनी ऊर्जा प्रतीत होगी। धीरे धीरे जब आप ये फील करेंगे, आप एक बड़े से एनर्जी सर्कल के अंदर हैं। आप सर्कल अपने पैरों पे भी बना सकते हैं। अगर आपको पैरों में दर्द होता है तो आप उस फील कीजिए और एनर्जी सर्कल बनाइए। आप अपने क्राउन चक्रा पे और आप उसको फील कीजिए। आप चाहें तो ची बॉल, ची बॉल यानी पहले हाथों को आप रब कीजिए अच्छे अच्छे ज़ोर से, और ज़ोर से वो गर्म हल्की हल्की गर्माहट निकलने लग जाए तो उसको धीरे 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 आप देखिए ऐसे बनाना शुरू कर दीजिए।
आपके हाथों में एक झंझनाहट होनी शुरू हो जाएगी। और होते होते उस ची बॉल को, उसको एनर्जी की बॉल को आप फील कीजिए। जो भी आपकी इच्छा है वो उस बॉल में डालिए और डाल के जिस भी माध्यम से, सपोज मुझे मेरे पैरों में दर्द हो रहा है और मुझे वो ची बॉल बनानी है, आप बनाइए पाँच मिनट सात मिनट अभ्यास धीरे धीरे कीजिए। अगर आप ज़ोर से ना करना चाहते हो आराम से कीजिए, टीवी देखते हुए कीजिए, एक उचित जगह का चयन कीजिए। करते करते कर जब वो पूरी बॉल बन जाए तो उसे छोटा सी अपनी बॉल बना लें और वहाँ पे वो ऊर्जा का संचार उस इच्छा से कर दें। जब आप हाथों को रब करेंगे तो एक ऊर्जा का आपके हाथों में संचार होगा। वो संचार आपकी खुद की आभा है, आपकी खुद की स्वयं की ऊर्जा है। ये लोग जो रेकी से जुड़े हैं, जो नहीं जुड़े हैं, उन्हें एक उचित जगह का चयन कर लें। आप आराम से कंफर्टेबल, जैसे टेबल है, यहाँ बैठ जाएं, आंखें बंद कर लें। जो भी आपका इष्ट है, जिस भी आप धर्म को फॉलो करते हैं, जो भी आपके गुरु हैं, जो भी आपके माता पिता हैं, किसके पास कुछ ना हो तो आप उनके चरण कमलों का, उनका स्वयं का ध्यान कीजिए। उनका ध्यान करते हुए आप आवाहन कीजिए रेकी की, आप आवाहन कीजिए उनकी शक्तियों का, उनके उनसे अपना जो ग्रेटिट्यूड है वो व्यक्त कीजिए, उनसे थैंकफुल हुई है कि आप उस संसार में आपको लेकर आए। आप भगवान को मानते हैं, थोड़ी देर आप उनके रूप, उनके स्वरूप का ध्यान कीजिए, उनके लिए सोचिए और फील कीजिए कि आपके चारों तरफ वो एक मा, पिता माता पिता की तरह एक प्रोटेक्शन बना रहे हैं जो आपको पूरी तरह कवर किए हुआ है और पूरी तरह आपका संचार कर रहा है। और वही ची बॉल एक अपनी ही शक्तियों से आपको आंख बंद करके हाथ जोड़ते हुए एक बॉल का निर्माण, हाथ आप घुमाएंगे तो आप देखेंगे, अगर आपको ऊर्जा महसूस नहीं भी हो रही, चिंता ना करें, आप हाथ जोड़ के अपने इष्ट का ध्यान करते रहें और अपनी इच्छा करें कि वो आपके चारों तरफ एक एक आपको एक दिव्य ऊर्जा में रख रहा है, एक दिव्य प्रकाश में रख रहा है, वो प्रोटेक्शन आपकी कर रहा है आपका इष्ट, और अपनी इच्छाओं को वहाँ पर रखें। ये जो energy circle है जो आप चारों तरफ बनाएंगे, आप अपने बच्चे के लिए भी अगर उसकी तबीयत ख़राब है और आप उसको ठीक नहीं कर पा रहे, आप अपने इष्ट का ध्यान करते समय उनसे विनती कीजिए कि उसके चारों तरफ वो उसको आशीर्वाद दें और एक सर्कल बनाए जिससे उसकी सारी जो नेगेटिव एनर्जीज है वो निकल जाए और वो प्रोटेक्शन शीट में वो रहे। अगर आप ये भी ध्यान करेंगे तो आप देखेंगे जो रेकी से नहीं जुड़े हैं वो शीट के माध्यम से, उस ऊर्जा के माध्यम से, उस सर्कल के माध्यम से धीरे धीरे उनका संचार होगा, वो सुरक्षित होंगे। एक सुरक्षा की भावना रखते हुए आपको ये चारों तरफ एक सर्कल बनाना है। आप चाहें तो क्राउन चक्रा पे भी बना सकते हैं, पैरों के लिए भी आप उस सर्कल को बना सकते हैं, जैसा आपका इच्छा हो, जैसा आपका स्वभाव हो। आज मैंने आपको बताया कि आप रेकी के माध्यम से एनर्जी सर्कल्स या जो रेकी से नहीं जुड़े हैं वो उस किस तरीके से सर्कल बनाएंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। बेल आइकन पे क्लिक करें कि ये जो मैं इन्फॉर्मेशन आपको दी ये सभी तक आसानी से पहुंच सके। Thank you so much.